हेलो फ्रेंड्स स्वागत था आपका CSC प्रेशन के इस चैनल में आपका स्वागत है बहुत-बहुत स्वागत है और आज हम विहार PCS की इस सीरीज में कलार समस्केति के चैप्टर पर बात करने वा रहे हैं जो कि इस सीरीज का सबसे ही महत्रपूर सेक्शन है वैसे इस संस्किति को सामिल किया है और इसमें कुछ महत्रपूर को देखेंगे और आपको बताते हैं यह इंतियाग एहमत की बुक से लिया गया है और वीडियो के माज़न से आपको मुपलब्द करा रहे हैं तो आपसे बिनमर निवेधन है कि जिसने भी इस चैनल को सबस्क्राइब किया है उनको बहुत थन्य बात जिसने नहीं किया है जो नए है अभी चैनल को सबस्क्राइब करें ताकि बिहार PCS और अन इक्जाम की प्रेपेशन के लिए जो भी माथपूर्ण वीडियो सोगते हैं माथफूर्ण तथ हो सकते हैं वो इस प्रट्वाम के जरी आपको पद जाता किस छेत्र में मनाया जाता है तो इसका अंसर है C मिथला बिहार में पीडिया वरत किस छेत्र में अतिधिक परचलीत है तो भुचपुरी छेत्र में पीडिया वरत अतिधिक परचलीत है बिहार के किस जिला में विहुला तेवार को विशिस धुमधाम से मनाया जाता ह इसका आंसर है इसे भागलपुर में अत्धिक जुम्धाम से मनाया जाता है इससे 20 हरी भुजा भी घाया जाता है देखो देखो आप यह बुरा मत मनिएगा कि हमें थोड़ा चेकने का समय नहीं देने बिल्कुर आप चेक कर सकते हैं इसे वीडियो फॉस्ट है आपको चेक कर इसमे प्राइसे है चेकर फिया यहार की किस जिला में वीःआ को चेहर को कीशिव धूमधाम से मनाए जाता है चैक इस वरत में मालख्रमी की कुजाऑ की जाती मिधिलैंचल में इससे बहुत ही ढूमधाम से मनाए आता है बिहार में धूपडगान के महतुपूण केंड्में तच्शेत्र बक्सर का डुम्राव शेत्र पस्चमित चम्पारण का बीथिया छेत्र बहुत ही धुंदा और वह इसके महतपून केंद्र रहें इसलिए इस में तीनों सब्सक्रूट सब्सक्राइब बिहार के मिथला की संगीत परांप्रा का प्रमारी की hash के मुख स्रोथ कौं सा है राज टरंगनी विभार में ठुमुरी कए केंद्र और आपको बता रहा है कि या म pride अगे हम बात करते हैं बिहार की पटना सिटी की किस मिठाई को ततकालिन प्रधारमंत्री सी अटल भीहारी बाजपी अपने पाकिस्टान यात्रा में प्रधारमंत्री नवासरी फिले भारत से सवगात लेकर गए थे जी हां मिलकुल सही आप से इसका डी खुरुचन था था हमारे ततकालिन प्रधारमंत्री टल भीहारी बाजपी जिसने उन्होंने तो उसमें बस सेवब शुरू की थी जो कि भारत से लेके भात और पाकिस्तान को जोड़ने भात पाकिस्तान की भी चलाए गई थी उसमें उन् ब् billing स्वेडके ल te Villकुचन पतंअ क्लम संबंधित है यहां कर दो साही जवागते बनती चित्र कला से संबंधित है बत्टनाक्रकिस्तों की स साव्धावन के जीवन इसे इसका जैनिक जीवन की दूर्सियों का चित्रण हुआ है पटना कलम के महतुपून चित्रकार थे शिवक राम जिनका काल 1770 में पैदा हुए 18 mari 1860 में निमल्ब उनकी मिरती हो गई 1767 में इनका जीवन काल रहा ये पटना कलम की महतुपून चित्रकार थे लिए किनों ही पटला क्लम सहली किसे संबंदित तेरा इए परवर्ति मुगलकाल से पटना क्लम को चितर अधिकतर कागड़ यो कहीं हाथी दात पर बनाय गया है और यह परवर्ति मुगलकाल से संबंदीत है लेक्स्ट रसन थेका संबंध कि जिसप सब्सक्रार को से हैं Sanayan रहीं सब्सक्रार के समद्दिक है offendde नाम थे अंप्रेशलां कऊंअ मध्मनी चित्र्कक्रां के संब्नेशन के संक्रांभ विष्ट्फजार को सभी है और नेक्ष्ट चौद्वाँ मदमणी चित्रकला के समद में कौन सा कथन सही है कि यह लोक कला है यह चित्र दो परकार के होते हैं पित्र चित्र आरिपन क्या यह सही है पताइए तो या एंस्वर्ग साब के हिसाब से तो इसमें D उपयोग सभी अथा तुद पर जो तीनों विकल्ब है या लोक कला है इसमें महीलाओ की ही पूर्ण भूम का रही है या या चित्र दो परकार क्योते हैं भीत चित्र औरिपन तो या तीनों ही सही है इसले आप्सन D सही है पं प्प्यूक्ट प्र बिहार remain महत्मा बुध्य के समय आइक काओं और नर्तकियों की उपस्थत्त साथ मिले हैं दो खत्रगीर से और B से भी 77 गाईकाओं और नर्तकियों की उपस्ती के साथ मिले हैं कोशन सत्रावा है बिहार का सरवाधिक महत्पूर्ण तेवार कौन सा है छट सरहुल जीतिया और तीच वो लोग तो अच्छी तरह से जानते होंगी जो बाहर रहकर कोशिंगों में अपनी तयारी कर रहे होंगी कि उन्हें छट पूजा के लिए छुट्टी तो मिलती है तो यह बिहार का छित्री तेवार है इस औसर पर सुर्दियों की पूजा होती है और यह बिहार का सरवाधिक महत्पूर्ण तेवार है छट है क्वेशन ठरावाँ है मदुस्रावडी और विसेश्रूप से मनाया जाता है नालन्दा में जिए अभी को सई जवाद दावदी में मुण से निकल गया मदुस्रावडी उपर विसेश्र सब्से कहां मनाया जाता है मितिलांचल में जानला मेला झाया है है मिधिलांचल में आज जीत होता है या साधी व्यास सम्वंदित मेला है जो असाड महिने के अंति में मनाए जाता है कि बहुत ही इंपॉर्टन कुस्टन है मुद्ब कला संस्कीति से जितने सारे कुस्टन बन सकते तो नहीं बनाने की कुसिस की गई है इसलिए आप इसे कर आते देखिए 20 को सबस्कारत कर देखिए औरivas leg का मिला जो चैतर शुकल के त्रियोदसी को आउजित की जाती है कि या मेला महाबीत के जन्म अस्तली बैसाली में आयुजित होती है या जैन धर्मा और लंबियों से संबन दित है पताती है जैन धर्मे से संबन दित है हरियर छेत्र का मेला या सोन पूर का मेला आयुजित किया जाता है गंगा गंडक के संगर पर या सोन गंगा के संगर पर नि या शारणी जी लेके सुननपूर में आयुजित किया जाता है फिर अगला कोशन में 12वा पतना कक्टरी और पतना कालेज की भावन की सेलिज से प्रभावित है वे हॉलाझे से प्रॹवावित है। पटना कॉलिज की जो फवन है हुआ होलेंड से प्रभावित हैं होलेंड से प्रभावित हैं और ध्यान रखने वाली बात है कि पटना में सबसे पहले कौन आए यह आपके लिएक टास्क है इसका जवाब अगले वीडियो में बता जिया जाएगा कि बिहार में आने वाले अभी वही पहले आई हैं और वह आच्छा यह टास्क रख लो कि बिहार में कौन सी कंपनी यूरूपीय कंपनियों में से तिंचार कंपनी जो रहे हैं तो कौन सी कंपनी बिहार में नहीं आई आपके लिए टास्क है आपको कमेट सक्सें में जाके एंसर बताना इस एंसर को इसके एंसरों को अगले वीडियो में कबर कर दिया जाएगा तेस्वां दिखी पटना सिटी में स्थित पादरी की हवेली और बाकी पूर चर्च पतनेदित करती हैं किसका? शविस्वां देखते हैं तथा उच्छी नियाले की इमारतें किस सहली से प्रभावित हैं आपको बताना है इसका आएंसर सी है उजूपीय पुनजागरन काल की सहली से पत्ना संग्राले यह सुल्टान पेले से प्रभावित हैं इसलिए आप संस्थ होगा परसित सैनाई वादक उस्ताज बिस्मिल्ला खांकर जन्म कहा हुआ था बहुत ही इंपार्टन प्रस्चन पसिद्य सायनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्ला खा का जनम कहा हुआ था बकसर के डुम्राव छित्र में 26 देखिए बिहार की पेंटिंग बिद्या कुन सी है या रिपीटेट कोस्टन है और 46 देखिए बिद्या कुन सी है एक मधवनी मनझूसा चित्रसैली किस छेत्र में लोग पिडिये थी जिहां बिल्कों सरीजबाब अंग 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 छेत्र में मनझूसा चित्रसैली बहुत ही लोग पिडिये थी विद्या किस राज का लोग पिने नाटे ने रततते हैं बिभणी राग किस ऊसर पर घाया जाता है विवाह क के आसर पर घाया जाता है लगन से मंदीत है लगन कर दार चलबूर को क्या कहते है वो स्टll tr को सी रचना नहीं है कितनी चौरा है विदेशिया, जुलूस, माइला आंचल नहीं है 21 देखते हैं 9 नौनालंदा महाव्यार किसके लिए प्रसिद्ध है यह भी बहुत important question है इसलिए रिपीट किया भी जा चुका है इसलिए आप ध्यान से बहुत गोफ सही question को देखिये जवाब तो देखी चुके होंगे इसलिए नौनालंदा महावयार किसके लिए प्रसिद्ध है तो यह पा असनातों का सोच संतान तो दूस्तों यह 33 कुश्चन आर्ट एंड कल्चर के कंप्लीट होई बिहार के छित्र के तो मैं तो कहूंगा अब यहां से भस नहीं है और ध्यान ध्यान से देख के जाईएगा तो अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक किजिए नहीं कि इस चैनल को सब्सक्राइब करो भाई यह कि जाहिए और मिलते हैं नहीं वीडियो के साथ अगली बात बता यार कि कौन सी वीडियो किस टॉपिक पी चाहिए हमें पता नहीं चल पाता ना रिस्पांस नहीं मिलता कि किस स्थित के लिए आपको वीडियो चाहिए और हम रे वीडियो मिलने तुस्तों रिस्पांस करो अब बताओ किस सिर्ट पर मनाएं तो यह रहा आपका आर्ट इंड कल्चर पर पूरे तहते इस कोश्चर कपर केक कर दिये जा चुके हैं अगली बार जो वीडियो आएगा कमेंट सेक्षन पर जिस टॉपिक बताएगा होगा वह यह उसी पर आने वाला है तो यह चैनल को सब्सक्राइब करो कैसे कहते रहें क्या करो सब्सक्राइब करो लाइक करो एंड सेयर करो दोस्तों की बताओ इस बार की तो परिच्छा के लि जो सफ्ट्वी से लेकर जितनी न आने वाली आगे कि उनके लिए इप्सक्राइब कर गद्हूं को अगर ईतना सब कबर कर दिया घनवाद ये दे तुक देखने के लिए आफ लोगों को मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो में जैंद जैभारब जैबियार